So hey guys welcome to Heroic VK. Spider-Man Across the Spider-Verse का Trailer आ चुका है और सच बताऊं तो Spider-Man के सभी फैंस इस मूवी के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड है, क्योंकि इसमें जो बवाल होने वाला है ना, वो चीज हमें Trailer में दिखती है। अब भले ही एक एनिमेशन मूवी होने वाली है, लेकिन आपने इसका part one Spiderman into the Spider-Verse देखी है ना, तो आप इसका पागलपन अच्छी तरीके से समझ सकते हो कि क्या बवाल है ये मूवी। तो चलो यार, जो कुछ भी Trailer में माल मसाला देखने को मिला है ना, उसके बारे में बात करते हैं। मेरा नाम है विक्रम सिंह और आप देख रहे हो Heroic VK.
いい刀。
तो यार Trailer की स्टार्टिंग में हम देखते हैं माइल्स अपनी मॉम के साथ होता है, जहां पर माइल्स सैड भी होता है, भाई क्यों ना हो, क्योंकि भाई वो अब वो Spider-Man बन चुका है और उसकी लाइफ पहले से बहुत ज्यादा बदल चुकी है। और यार ये स्टोरी बेस होने वाली है Spiderman into the Spider-Verse वाले कांड के दो तीन साल बाद। हाँ मतलब यार अपने माइल्स को Spider-Man बने हुए काफी टाइम हो गया है। तो यार माइल्स की लाइफ पहले से काफी ज्यादा चेंज हो चुकी है और शायद इसी वजह से वो थोड़ा बहुत सैड भी रहने लगा है। लेकिन उसकी मॉम एक अच्छा खासा प्यारा सा स्पीच देती है माइल्स को कि बेटा हम तुमसे प्यार भी करते हैं। और यार फिर Trailer के अगले ही सीन में हमें Spiderman into the Spider-Verse के सीन्स दिखाए जाते हैं, जिनका इस Trailer में क्या काम है मुझे तो बिल्कुल समझ नहीं आया, लेकिन यार आधा Trailer इसी सीन से बना हुआ है, जो कि काफी ज्यादा अजीब लगता है देखने में कि भाई इनकी क्या जरूरत थी, मगर हो सकता है कि अपना माइल्स इन चीजों के बारे में सोच रहा होगा। और फिर हम देखते हैं कि माइल्स के रूम में ग्लिच हो जाता है, जिससे Spider-Verse का दरवाजा खुल जाता है और वहीं पर ग्वेन खड़ी होती है, जो कि Spider-Man को बोलती है कि चलो भाई माइल्स के Spider-Man, अब Spider-Verse को तुम्हारी जरूरत है। और यार फिर Trailer धमाका करता है, जब अपना माइल्स का Spider-Man Spider-Verse में जाता है तो हमें ढेरों Spider-Man और स्पाइडर वुमेन्स देखने को मिलते हैं। और कसम से यार ये चीज देखने के बाद ना भाई मैं एक्साइटेड हो गया इस मूवी के लिए। यार इसे कहते हैं असली Spider-Verse का Multiverse, जो कि काफी ज्यादा नेक्स्ट लेवल बनाया है इन्होंने। और फिर Trailer में हमें अपना ओजी पीटर पार्कर भी देखने को मिलता है, जो कि शायद अब डैडी बन चुका है। और यार भाई के लाइफ का मैटर शॉर्ट आउट हो चुका है, जो कि यार अच्छी बात है। और अगर आपने Trailer पे एक और चीज पे ध्यान दिया होगा तो आपको समझ में आ गया होगा कि अपने माइल्स और ग्वेन के बीच में भी प्यार मोहब्बत शुरू हो चुका है, जो कि यार बढ़िया है, सबको अपना प्यार मिलना चाहिए। और फिर आगे हमें Trailer में देखने को मिलता है कि एक पोर्टल खुलता है जिसमें से वल्चर और स्पाइडर वुमेन निकलती है, जो कि अपने बाइक से वल्चर का बैंड बजा रही होती है। और अगर आपने ध्यान से देखा तो ये स्पाइडर वुमेन प्रेग्नेंट है और आपको बता दूं कि ये जेसिका ड्रू है, जो कि हमें Spider-Man 2099 के साथ देखने को मिलने वाली है मूवी में। और फिर आगे Trailer में देखने को मिलता है कि सभी Spider-Man माइल्स के Spider-Man के ऊपर झपट्टा मार रहे हैं, हाँ मतलब उसकी बैंड बजा रहे हैं। अब ऐसा क्यों है भाई, स्टोरी बिल्कुल भी रिवील नहीं की है इन्होंने Trailer में। और यार ये सीन देखकर मुझे जितना लगता है मैं आपको बताता हूँ, ऐसा लग रहा है कि मामला थोड़ा उलट पलट हो गया है और यहाँ पर हमारे माइल्स के Spider-Man को गलत समझ लिया गया है। और फिर आगे Trailer में हमें देखने को मिलता है कि Spider-Man 2099 अपने माइल्स वाले Spider-Man को बुरी तरीके से घसीटते हुए पीट रहा है। और इस सीन के तुरंत बाद ही ग्लिच होता है और Trailer खत्म हो जाता है। लेकिन यहाँ पर Trailer ने अपने मेन विलन को रिवील नहीं किया है। मूवी का मेन विलन होने वाला है स्पॉट, जिसे भाई Trailer में बिल्कुल नहीं दिखाया गया है। और यार Trailer ज्यादा कुछ रिवील नहीं करता, जैसे कि मूवी की स्टोरी और मूवी का मेन विलन, जो कि यार ठीक ही बात है, लेकिन Trailer देखने में मजा आया। अब आपको कैसा लगा Trailer मुझे comment करके बताओ। और यार अगर वीडियो पसंद आई है ना तो प्लीज यार लाइक करना और चैनल को भी subscribe करना।